नाक रगड़नेंगे भिखमंगे पैर पगड़ने के लिए आएंगे आपके कैज लिगड़ जगीन की जब तक आपको अपने राइट्स नहीं पता दिकार नहीं पता तब तक यह आपको दबा और कुछा रहे हैं लेकिन अगर पैसे ही नहीं तो राउ के तुग रहा तो क्या अगर रहा है शाक्षा चनी देवी दर्ती बे आगए आपकी पुझड़नी बाढ़ चकते और यह चवनी चाप तो सुद्धा ही कुछ नहीं हैं लाखों अदमी इनके कारण सूसाइड कर चुके हैं सारे देश में कस्मीर से लेके कन्या कुमारी तक और क्रोड़ों अदमियों को इन्हें मृत्यु शहिया पे पुझाय हुआ हैं वो सूसाइड करने की कगार पे पु भी डिफॉल्ट होगी चाह सारे अंसिक्यूर्थे चाह सारे सिक्यूर्थे चाह अद्दे अंसिक्यूर्थे अद्दे सिक्यूर्थे तो भी एक्राइम की श्रेड़ी में नहीं है यह सिविल का डिफॉल्ट माना जाएगा क्रिमिनल आपको बनाया किसने आप रादी आपको गोशित कितना किया इन चुवनी चापों ने साथ यो अगर आपके घर चुवनी चापों आ रहे हैं फैक्टरी मकान दुकान कार खाने में अगर आपकी E.M.I. डी फोल्ट हो रही है सबसे पहले उसको को आई काड दखा 99 परसेंट 54 चापों के पाँ साई काड़ी नहीं है वो बोल रहे है मैं उस बैंक से आया हूँ उस NBFC कंपनी से आया हूँ क्या भाई सब मुझे क्या बता आप उस बैंक NBFC कंपनी से आया हूँ क्या बता आप चोरो जारो ठगो कोणो मेरे को क्या बता आप बोल रहे हैं, आपके बोलने से कोई ID तो होगी, कोई प्रूफ तो होगा, नहीं है उसके पास, उसके दुकान पे ठुट मारा नहीं तो दुकान में पैटरोल के कुड़ है, बागें से बिक मंगे, अगर वो ले भी आया, एक परसेंट के पास हैं, उसको कहा भाई, ID तो म फिर बगा उसको, फिर वो ले के आएगा, फिर उसको बोल, भाई, करोना खतम नहीं है, हमारे देश में, बीना मास्क लगाए, कैसे आगया, उसकी वीडियो बना लो, फोटो की चलो उसकी, ठाक है, नेशनल डिसार्शनल एक्ट में उसका परच्चा दरज करोओ, दो साल की जगा प्रावदान है, ये ठीक है, कि अभी करोना कम हो गया है, लेकिन गया नहीं है, गौर्मिट की गाइड लाइन्स में, आज भी कस्मीर से कन्या कुमारी तक, मास्क लगाना, मेंडेटरी है, कमपलसरी है, कोई नहीं लगा रहा है, वो बात अलग है, गैर कानूनी काम कर रहया है, वो, और कोई भी चोवनी चवजा पांठ साथ दस आपके घरणी आ सकते है, भैक्टरी में, दुकान में, कारखाने में, या कोई भी जबर्दस्ती है, आपके ड्राइंग रूम में, आपके घर के अंदर प्रोइशनी कर सकता है, या वैक्टरी में, आपकी और उसके बाद अगर आपको प्रेसान कर रहे हैं गाड़ी गलोच कर रहे हैं अरास कर रहे हैं 99% ये फेक नोटी बेचते हैं चुछनी चाफ फेक नोटी डिसंटेड वाइलिक के वीडियो देख लें अगर आपके पास कोई नोटीस आ रहा है तो आपको तब ही पता लग क्या जैन्वन हैं लाखों आदमी सूसाइड कर चुके हैं और मुझे बताते हुए बहुत हर्स फील हो रहा है फुसी का आभास हो रहा है कि लाखों आदमी अमर्दीप कादियान के साथ जुड़के सूसाइड करने से बच चुके हैं आतम अत्या करने से बच चुके हैं क्य साथ के साथ उसका माइंड सेट होता जाता है उसको समझ में आ जाती है उसकी काउंसलिंग होती रहती है 9306347314 इस नमबर को सेव करके वर्ट से मैसेज करें तुरंत प्रबाव से रिपलाई आएगा कि कैसे आप मारे साथ टेलीफोन इकली जूड़ सकते हैं या परसनल मिटिंग कर सकते हैं साथ योड डरेगा ब्राईनी अगर यह आपके साथ आप शबत भोल रहे हैं सबसे पहले इनकी रिकोर्डिंग करें प्रूफ लें उस प्रूफ को लेके सिता ब्रांच एड़ से मिने जिस भी बैंक के अन्वी अपसी कंपनी ने आपने लोन लिया है उसके पास लिखित में शकायद दे रिटन में इसकी कंप्लेंड दे नहीं तो मेल से भी आप इनकी शकायद कर सकते हैं लेकिन एक ध्यान रखें अपनी रिजिस्टर्ड मेल आईड़ी से मेल करनी है जो आपकी मेल आईड़ी बैंक या न्वी अपसी कंपनी में रिजिस्टर्ड है उसमें पूरी डिटेल में लिखें के बाई मेरी ये जैनुवन प्रोब्लम है इस वजह से मैं आपका पैसा नहीं दे पा रहा हूं लेकिन ये डेमोक्रेसी है वर्ल्ट की बिगए डेमोक्रेसी है दुनिया का सबसे बड़ा लोग तंतरा है इन बीक मंगों ने इसका मजाक बना रखा है क् लिए आम आदमी को अपने राइट सोर अधिकार नी बता वो अपने आपको खुद से क्रिमिनल समझ रहा है खुद से अपरादी समझ रहा है इन 54 चापों के दबाओं में आके सबसे पहले ब्रांच एड के पासिंग की कंप्लेंट करें मेल के दुआरा भी कर सकते हैं सी सी म आई मैं कानूनी कारवाई करूँ तेरे को भी कोट में बलाऊंगा कदी तुछ ज्यादा चोड़ो रहा है यह 54 चाप मेरे पिछे किसने लगाए हैं बता मेरे को किसने लगाए हैं ग्यार कानूनी तरीके जरी कवरी करने के थ्राइट किसने किया तरे को यह आगे है तो सारा रिकोर्ड रखें का उसके बाद सिद्धा इनकी नोडल ओफिसर के पास कंप्लेंड करें और वहाँ पे भी सारा वो सारा डेटा वो सारा उसको दे अगर वहाँ से भी आप जब आप ब्रांच एट के पास जाएंगे वहाँ कंप्लेंड करेंगे 70% चांस है कि 54 जाएं या मेल करें लेकिन उसका प्रूफ जरूर रखें अगर आपको वहाँ से भी संतुस्टनिया सटीफाइन या पहली बात तो 80% चांस है कि आपका वहाँ से काम हो जगा अगर वहाँ से भी नहीं हुआ तो सारे देश के लिए एक बैंकिंग अंबुड्समेन बना दिय गया अरबी आई द्वारा बैंकिंग लोग पालेक बना दिया गया है सारे देश में जितनी भी बैंक और नवी एफसी कंपनी काम कर रही है जो भी वित्ते संस्तान है किसी की भी कंप्लेंड आप वहाँ कर सकते हैं जो गैर कानूनी तरीके से आपके रिकावरी की कोशिश क कर रहा है वहाँ पे आपको 90% चांस है कि वहाँ से रिलीव मिलेगा क्योंकि वहाँ से मेल आएगी उन 24 छपों के पास और उस ब्रांच एड़ी के पास के भाई इसके साथ गैर कानूनी तरीके से कैसे रिकावरी कर रहे हैं और बैंकिंग अमूटसमेन के पास इतनी पावर कैसे लगा देती हैं ऐसे इनके पास कोई राइट्स कोई दिकारनी है अगर आपका कोई फाइनेंसल लोस हुआ है तो अमूटसमेन के पास इतनी पावर है बीस लाक रपे तक की आपके पैसा वापसी दिरुआ सकता है अगर बीस लाक रपे तक का लोस हुआ है तो आपको को उस्तनी है तो आप RBI में इनके खलाब जा सकते हैं RBI में complaint registered कर सकते हैं धिकल प्रेशानी कहा है अग्यानता की वज़े से लोगों को knowledge ना होने की वज़े से direct कोई embarrassment के पास जा रहा है कोई सिद्धा जोनलेट के पास जा complaint करने कोई सिद्धा RBI के पास जा रहा है पहले कानूनी प्रकिरिया को समझे बगवान ना करे आपने किसी को थपड मार दिया या आपको किसी ने थपड मार दिया तो सिद्धा डीजीपी की साब के पास complaint करवा होगे का डीजीपी साब जो होते हैं वो पुलिस का सबसे बड़ा officer होता है सारी स्टेट का अब आप जिस भी स्टेट में रहते हैं को थपड मारने की complaint वहां करवा होगे अरे भाईया नेर बाए पुलिस थाने चोंकी station में आपको complaint करनी पड़ेगी अगर वहां से आपका काम ना बढ़े आपकी कारवाई ना हो तो आप SP साब के पास जाएंगे वहां से ना हो तो डी आई जी साब के पास जाएंगे वहां से ना हो तो आप डी जी पी साब के पास जा सकते हैं वहां से भी ना हो सबसे पहले उसकी ब्रांच एड के पास उस ब्रांच में आपको कंप्लेंड लिखवानी है यह नहीं है कि डारेक्ट चले जाओ वहां से फिर आपको वहीं बेज देंगे तो आप इसको प्रकिरिया को समझे अगर वहां से भी आपको नहीं कि रिलीव मिली आर बिए से आपको लग रहा है कि मेरी संतुष्टी नहीं है मैं सटिफाइड पुरा नहीं हो तो आप कंजूमर कोट में जा सकते हैं कंजूमर प्रोटेक्शन एक्ट टूस थू थाफ़जन्ट नाइंटिन में अमेंडमेंट ओ चुके हैं बदला ओ चुके है Consumer Protection Act में 2019 में अब वो कंजूमर के ग्राहक के और भी ज़धा इत में आ गया है पहले क्या था कि अगर आपने केरला से कोई लोन लिया तो केरला में जाके ही आपको कंजूमर कोट में केस रिजिस्टर करना पड़ता था मान लो आपने कोई प्रोडेक्ट भी केरला से करिदा और अब आप जम्मू कस्मीर आके रहने लगए हैं क्योंकि मोदी साहब ने दारा 378 आदिया कोई भी आदमी जम्मू कस्मीर में जाके प्रोपर्ट भी करिद सकता है अब वह आप मोँ आजाके रहने लगए हैं चाहे आपने 100 रपेगा कोई समान करिदा है केरला से आप जम्मू कस्मीर में उसके उपर केस रिजिस्टर कर सकते हैं ये कंजूमर प्रोटेक्शन एक्ट में जो अमेंडमेंट हुआ बदला हुआ है 2019 में उसने आपको ये राइट सोर अधिकार दिया है ऐसे ही कोई भी बैंक एनवी एफसी कंपनी अगर आपके साथ गलत कर रही है और आर बी आई तक भी चले गए हैं तो भी आप सिद्धा कंजूमर कोट में केस कर सकते हैं फिर चाहे बले आपने लोन केरला से लिया हो आप जम्मू कस्मीर में कर सकते हैं आपने गुजराथ से लिया आप अरियाना में रहते हैं तो अरियाना में ही कर सकते हैं उनको वहाँ आना पड़ेगा वो यह नहीं कह सकते के भाई मैंने लोन ही आ दिया था तो यहीं मेरे उपर केस करेगा डरे गब रायनी कंजूमर कोट में कोई जरूरी नहीं है मेंडेटरी नहीं है का आपको वकील करना है आप खुद से भी अपना केस लड़ सकते हैं और वहाँ पे आपको कंपन सेशन भी मिलेगी मुआपजा भी मिलेगा नाग रगड़ेंगे भिखमंगे पैर पकड़ने के लिए आएंगे आपके कैज लिगड़ जगीन की जब तक आपको अपने राइट्स नहीं पता अधिकार नहीं पता तब तक यह आपको दबा और कुछा रहे हैं अगर आपके किसी भी यार प्यारे रिष्टेदार कोई कोई भी दिकत प्रेशानी लोन से रिलेटेड आ रही है अगर बगवान ना करे वो आतमत्या की कगार पे पोच गया आप एक बार मारी वीडियो उसके पास पोच जेंगे तो सो परसंट चांस है 1990 सो परसंट चांस है कि आतमत्या का विचार उसके मन में कभी आएगा नहीं इसी तरह की या किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत प्रेशानी आपको या आपके किसी भी यार प्यारे रिस्तेदार को लोन से रिलेटिड अगर आ रही है फिर भी कोई दिकत प्रेशानिया है तो आप वहीं कमेट चोड़ सकते हैं जब भी मैं ओनलाइन होता हूँ मैं जवाब जरूर देता हूँ इसके अलावा अगर आप मारे साथ टेलिफोनिक ली जुड़ना चाहते हैं परसनली मिटिंग करना चाहते हैं पिर आपका लौन दो करोड का है पाच का है पच्छीस का पचास करोड का है जितने भी करोड का है लोन से रिलेटेड कोई भी दिकत प्रेशान नहीं आपको आ रही है आपके पास सरफेसी एक्ट टूथे के द rayanten नोटिस आ रहे हैं 132 का रहा है 134 का रहा है symbolic position का रहा है physical position का रहा है या अन्य किसी भी तरह का notice आ रहा है सबसे पहले तो यह समझे अगर आपका agriculture loan है तो उसके उपर surface act लागूई नहीं होता अगर आपके 50% पैसे जा चुकी है यह माई के तो आप DRT में जा सकते हैं भी कोट का नाम है अगर आपके 50% भी पैसे गए है तो भी आप DRT में जा सकते हैं उससे कम भी गए हैं तो भी जा सकते हैं लेकिन DRT कोट एक वहाँ भी ज़सा बैठते हैं वो एक राशी निर्दारित करेंगे कब इतने पैसे दे के कम से कम 50% या जो वो डिसाइड करेंगे तो आपका केस वहां कंसिडर किया जाएगा आप वहाँ से संतुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष सकते हैं आप परसनल मिटिंग कर सकते हैं लोन से रिलेटिड जो भी आपके बाइड डोकुमेंट से हो सभी लेके आप मेरे से परसनल इमिटिंग कर सकते हैं या टैलीफोनिक लिए ड़वाई ले सकते हैं उसका क्या प्रोसेस है आपकी स्क्रीन पर कमेंट वोक्स के अंदर न जाएट से सुडाल वाडो की